जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, पल भर में सिद्ध करें कामरु कामाख्या माता काली की ये साधना, जिससे होंगे घर के सारे बिगड़े काम। जी हाँ दोस्तों, कुछ भक्त ऐसे हैं जो कि अपने देवी देवता का पूजन करते हैं और उनकी पूजा पाठ भी करते हैं, लेकिन कोई मनोकामना मांगते हैं तो वो पूरी नहीं होती है। उनमें कई तरह की रुकावटें आती हैं, घर के सारे घर का मतलब बंधन हुआ पड़ा है और जो घर के देवी देवता है उनका भी बंधन हुआ हुआ है। तो कुछ भक्तों के घर में जिनके देवी देवता पूजते हैं, भगवान पूजते हैं या माँ काली को पूजते हैं, तो कभी कभार उनके साथ ऐसा होता है, जैसे पहले स्टार्टिंग में जब उन्होंने पूजा पाठ करना स्टार्ट किया था तब तो उनके कार्य बनते थे, लेकिन करते करते कुछ समय हो गया उन्हें, तो उनके जो काम धंधे हैं वो बिल्कुल भी नहीं होते हैं। माता काली से कुछ मनोकामना मांगते हैं तो वो भी पूरी नहीं होती है। तो आपके घर के देवी देवता का बंधन हो चुका है और इसी कार्य से जो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ, इस कार्य से आपके सभी देवी देवता का बंधन खुलेगा। अगर आपने अपने घर के देवी देवता से कुछ भी हाथ जोड़कर मांग लिया तो आपका जो भी कार्य होगा वो सिर्फ दो मिनट में हर समय पे होने लगे करेगा। जब आप पल भर में अपने घर में सिद्ध करेंगे माँ कामरू कामाख्या माता काली की ये साधना जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रही हूँ। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को पूरी जानकारी के साथ ही बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो जितने भी काली माता के भक्त हैं, माँ कामाख्या के भक्त हैं, अन्य देवी देवता के भक्त हैं, कुछ भक्तों के साथ ये चीज़ें होती हैं, जैसे कोई भी मनोकामना मांगते हैं अपने देवी देवता से तो उनकी मनोकामना पूरी नहीं होती है। कोई कार्य के लिए जाते हैं, शुभ काम के लिए, वो काम भी उनका नहीं बनता है। तो जब आपके पूरे घर का बंधन हुआ पड़ा है तो फिर आपका कार्य कैसे बन जाएगा? नहीं बन सकता। तो अब आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। जो कार्य मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ ये एक साधना है। ये साधना आपको अपने घर में करनी है लगातार आपको सात दिन तक। जैसे ही आप ये साधना स्टार्टिंग करेंगे तो आपको एंड तक ही करनी होगी। ऐसा नहीं है कि आपने बीच में छोड़ दी, दो दिन करी, तीन दिन करी, फिर छोड़ दी, नहीं करी आपने, तो इसमें आपका नुकसान भी हो सकता है। तो कभी भी इस साधना को करें, लेकिन इसका फ़ायदा ये है कि जो आपके घर का बंधन हुआ हुआ है, जो आपके पितरों का बंधन हुआ हुआ है, जो आपके देवी देवता का बंधन हुआ हुआ है, जिससे कि आपका कोई भी शुभ कार्य नहीं बनता है, कोई भी काम मतलब बनते बनते ही बिगड़ जाता है, तो ये सारी चीज़ें आपकी सही हो जाएगी। और उसके साथ साथ आपको दो शक्तियाँ मिलेगी, माँ काली की और माँ कामाख्या की, जो कि आपके घर में सदैव वास करेगी, आपकी रक्षा करेगी और आपके हर कार्य को सिद्ध करेगी। ठीक है, तो ये साधना आपको अपने घर में कैसे करनी है ध्यान से सुने, वीडियो को एंड तक देखें तभी आपकी समझ में आएगा। इस साधना को करने के लिए आपको पहले दिन से स्टार्टिंग करनी है और लगातार आपको सात दिन तक ये साधना करनी है। तो करना क्या है, आपको सुबह के टाइम अपने घर के मंदिर में जोत जलानी है, पांच अगरबत्ती लगानी है, कपूर जला के माँ काली को, माँ कामाख्या को लौंग बतासे का भोग देना है। जैसे कि एक माँ काली को दे दिया बतासे का भोग, दो लौंग दे दी, फिर एक माँ कामाख्या को दे दी और दो लौंग दे दी। ठीक है, एक नींबू दे दिया माँ काली का, एक नींबू माता कामाख्या का दे दिया, एक जायफल माँ काली का दे दिया, एक जायफल माँ कामाख्या का दे दिया। ये जो भेंट है ये छोटी छोटी सी, ये आपको सुबह के टाइम देनी है। फिर आता है शाम का समय, तो दो टाइम आपको पूजा करनी हो करेगी, लेकिन इसी साधना से आप पल भर में कामरू देश कामाख्या की सभी जादूगिरी को खुद प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप किसी सामने वाले व्यक्ति का भी कार्य सिद्ध कराएंगे या अपनी जुबान से आपने बोल दिया तो उसका काम भी पाँच मिनट में वही करेगा और वो आपके पैरों में गिरेगा कि आपने मेरा कार्य करा दिया। तो बस आपको कुछ नहीं करना है, जिस तरीके से मैंने अभी बताया सुबह की पूजा इस तरीके से करनी है। और जब आप नहाएंगे पूजा करने के लिए तो सबसे पहले आपको छत पे जाके माँ काली के, सूर्यदेव के, भोलेनाथ के लोटे पानी के डालने, सराहने। ठीक है, इसको करने के बाद फिर सुबह पूजा करनी है। फिर शाम की पूजा में आपको अपने घर में माँ काली का और कामाख्या का नाम लेके अपने घर की चौखट पे एक दिया जलाएंगे सरसों के तेल का, ठीक है, और उसमें दो लौंग डाल देंगे। और फिर शाम की पूजा जब मंदिर में करेंगे, जोत जलाएंगे, अगरबत्ती लगाएंगे, फिर अपने घर में माता काली का नाम लेके, माँ कामाख्या का नाम लेके हवन करेंगे। जिस तरीके से मैंने आपको ऑल वीडियो में हवन बता रखा है उसी तरीके से आपको हवन करना है। कंडे की अग्यारी पर लौंग, बतासे, नींबू, जायफल, मीठा पान और उसके साथ साथ पीली सरसों, काले तिल, हवन सामग्री, ये सब चीज़ें आपके पास होनी चाहिए जो भोग में आप माता काली को, कामाख्या को दोगे। लेकिन इसमें डबल डबल आपका भोग लगेगा। जैसे मान लो एक नींबू अगर आप माता काली को चढ़ाओगे तो एक नींबू आप कामाख्या माता के नाम का भी दोगे, ठीक है। तो इस तरीके से ये साधना आपको करनी है लगातार सात दिन। सात दिन में ही आप कामरू कामाख्या की सारी जादूगिरी अपने ऊपर ले लोगे। आपको जादूगिरी माता कामाख्या की और काली की मिल जाएगी और आपके घर के सारे काम बिगड़े बनने लगेंगे। तो चलिए दोस्तों, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव माता काली, बाबा भोलेनाथ आपकी मनोकामना पूरी।